नमस्कार दोस्तों, swtech में आपका एक बार फिर से तो स्वागत है। दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश के प्रवासी हैं और किसी और स्टेट में फंस गए हैं, अगर आप उत्तर प्रदेश आना चाहते हैं तो उसके लिए पंजीकरण स्टार्ट हो गया है। आपको मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे पंजीकरण कर सकते हैं। अगर आप किसी और स्टेट के प्रवासी हैं तो आप मेरे चैनल पर जाके कोविड नाइन्टीन नाम का एक प्लेलिस्ट है, उसको जाके देख सकते हैं। उसमें हर स्टेट का आपको वीडियो मिल जाएगी जिसकी भी लिंक एक्टिव है। तो आप अगर उत्तर प्रदेश के हैं तो वीडियो में बने रहिए, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा आप कैसे किसी और राज्य से अपने राज्य आने के लिए पंजीकरण फॉर्म या रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कैसे भरेंगे। देखिए, आपके लिए सामने उत्तर प्रदेश की वेबसाइट खुली है, Jan Sunwai dot U P dot N I C dot in. इस वेबसाइट को आप अपने गूगल से जाके इसको ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में। ओपन करने के बाद आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। तो इसमें आपको ये देखिए यहाँ पे है ना, अन्य राज्यों से उत्तर प्रदेश आने के है तो क्लिक करें। यहाँ पे ऊपर देखें उत्तर प्रदेश से अन्य राज्य में, अगर आप उत्तर प्रदेश में फंसे हैं, किसी और स्टेट जाना चाहते हैं तो इस लिंक पे क्लिक करेंगे। अगर आप किसी और स्टेट में और उत्तर प्रदेश आना चाहते हैं, चाहे Maharashtra Maharashtra में हो, चाहे आप Delhi में हो, चाहे कोलकाता में हो, कहीं पे भी हो, तो आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए इस लिंक पे क्लिक करेंगे जैसे ही तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। ये ऐसा इंटरफेस खुलकर आएगा। इसमें आपको देखिए आप अपना मोबाइल नंबर डालिए या तो फिर अपनी ईमेल आईडी डालिए, उसके बाद एक कैप्चा डालिएगा और ओटीपी सेंड। आपको मोबाइल नंबर या फिर यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद अपना ये कैप्चा जो सामने दिख रहा है, इक्यासी चौहत्तर लिखा है, इसको यहाँ पे क्लिक लिखने के बाद आपको ओटीपी भेजे भेजेंगे। मैंने ये प्रोसेस कर चुका हूँ। तो उसके बाद आपके सामने आपके फ़ोन नंबर पे जो आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी दिया रहेगा उसके पे एक ओटीपी जाएगा, पाँच अंकों का होगा। उसको फिल करने के बाद आप जब सबमिट करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, पूरा का पूरा फॉर्म खुलकर आ जाएगा, उसको आपको फिल करना होगा। इन सारे के सारे जितने भी ये सब ये हैं, ये वेबसाइट है, फिर या फिर ये वेबसाइट है, इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख जाके पढ़ सकते हैं। बहुत सारी वेबसाइटों वेबसाइटों का लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर पूरा का पूरा जानकारी ले सकते हैं। और फिर उसके बाद आप देखिए, आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैं बताता हूँ कि आप कैसे फिल कर सकते हैं किसी और स्टेट से उत्तर प्रदेश आने के लिए। ये मैंने फॉर्म खोल रखा है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा है, यात्री का कैटेगरी, मतलब आप प्रवासी मतलब किसी काम करते हैं वहाँ इस स्टेट में, या फिर आप छात्र हैं, या फिर आप तीर्थ यात्रा करने के लिए गए थे, या फिर आप घूमने के लिए गए थे, तो आप ये चूज़ कर लीजिए। आप जो भी, जैसे मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं स्टूडेंट चूज़ कर लिया। उसके बाद यहाँ पे अपना नाम फिल कीजिए, जो भी आपका नाम है आप अपना नाम फिल कीजिए। तो अपना नाम फिल करने के बाद उसके बाद अपनी उम्र फिल कीजिए। उसके बाद उम्र फिल करने, देखिए यहाँ पे नाम फिल कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आपकी आयु मांगा है तो आप अपनी उम्र फिल कीजिए आधार कार्ड के अनुसार, जो भी आपके पास आईडी प्रूफ है उसके अनुसार आप फिल कर दीजिए। उसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट कर दीजिए, मेल है तो मेल, फीमेल है फीमेल, यानी कि महिला है तो महिला, पुरुष है तो पुरुष, अपना यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कीजिए। अगर आप वहाँ पे मोबाइल, देखिए मैं ईमेल आईडी के थ्रू ये लॉगिन किया था, यहाँ पे मैंने यहाँ पे सॉरी यहाँ पे मैं ईमेल आईडी के थ्रू यहाँ पे ओटीपी डाल के मैं आगे का प्रोसेस किया था। अगर आप मोबाइल नंबर डाल के आगे का प्रोसेस करेंगे तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर भी नहीं मांगेंगे। जैसे यहाँ पे ईमेल आईडी ऑलरेडी फिल है वैसे वैसे वो फिल हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी अपना एक जो आपके पास पर्सनल नंबर है उसका नंबर यहाँ पे डाल दीजिए। जैसे मैं एक नंबर डाल देता हूँ।
तो ये नंबर फिल करने के बाद आप उसके बाद यहाँ पे अपना पहचान पत्र चूज कीजिए, जो भी आपके पास पहचान पत्र हो, जैसे आधार कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पैन कार्ड आपके पास जो भी हो इस समय वो चूज कर लीजिए। जैसे आधार कार्ड है, आधार कार्ड चूज कीजिए, फिर आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आपको फिल करना है। आप देख सकते हैं जितने भी ये स्टार बने हैं ना सबके साथ इन सबको फिल करना कंपलसरी है। जब तक आप फिल नहीं करेंगे तब तक आगे का प्रोसेस नहीं होगा। फिल करने के बाद यहाँ पर आपको उसका आधार कार्ड नंबर या जो भी आप डालेंगे, पैन कार्ड नंबर जो भी आप यहाँ पे चूज करेंगे उसका नंबर यहाँ पे आपको फिल करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे मैं सत्यापित करता हूँ कि आप मतलब आधार कार्ड नंबर जो भी है उसका यूज़ करने के लिए सरकार को अनुमति देने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा चेक बॉक्स पे। उसके बाद देखिए आर यू, ये नेक्स्ट स्टेप जो इसमें लिखा है are you travelling with your family. अगर आप अपने फैमिली के साथ हैं या फिर अकेले हैं तो इसको मत टिक कीजिए, अगर आप फैमिली के साथ हैं तो इसको टिक कीजिए। उसके बाद इसमें आप फैमिली में कितने लोग हैं, चार लोग, तीन लोग, जितने भी लोग आप फिल करेंगे उतने लोगों का यहाँ पे नाम पे लिस्ट आ जाएगी, सबका नाम आपको फिल करना पड़ेगा। जैसे ये जो हैं इनका भी नाम, इनको छोड़ के ये देखिए फैमिली में हैं तो उनका एक मिनट, तो यहाँ उनको छोड़ के यहाँ पे आप अपना पूरा स्टेप बाय स्टेप सबका नाम फिल कीजिए। फैमिली में आपके साथ जितने भी लोग हैं फिल करने के बाद यहाँ पे उन, उनका नाम डालिए, उनकी उम्र डालिए। उसके बाद यहाँ पे आपके साथ उनका संबंध क्या है वो चूज कर लीजिए। ऐसे पांच लोग जितने भी लोग हैं आप उनका पूरा पूरा चूज कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे सिंगल ही रहने देता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे आप तरीका चूज करना है कि आप यात्रा कैसे करना चाहते हैं। अगर आपके पास आपकी खुद की सुविधा हो तो आप अपनी खुद की सुविधा से भी जा सकते हैं, उसके लिए आपको सरकार ई पास दे देगी सारे प्रोसेस करने के बाद, तो आप उसको लेके जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप सरकार के व्यवस्था के साधन से आना चाहते हैं या सरकार आपके लिए ट्रेन या बस जो भी मुहैया करा है उसके थ्रू आना चाहते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक अगर क्लिक करेंगे तो आगे का प्रोसेस फिर करना होगा। यहाँ पे देखिए अगर आप अपनी गाड़ी चूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपका वाहन का प्रकार आपके पास टू व्हीलर है या फोर व्हीलर आपको चूज़ करना पड़ेगा। टू व्हीलर है तो आपको टू व्हीलर का यहाँ पर नंबर डालना पड़ेगा, आपका गाड़ी का नंबर जो है। उसके बाद फिर आगे का प्रोसेस होगा। यहाँ पे मैं अभी सरकार के द्वारा ही आना का रिक्वेस्ट करता हूँ, सरकार जो भी साधन मुहैया करेगा, ट्रेन बस जो भी। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है क्या आपके परिवार में किसी अन्य सदस्य को सर्दी खांसी या बुखार संबंधित लक्षण है, अगर हैं तो आप यस पे क्लिक कीजिए, अगर आप पूरा फिट हैं तो उसके लिए नो पे आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे मैंने नो पे क्लिक कर दिया, अगर आप हैं तो यस पे क्लिक कीजिए। तो और नेक्स्ट स्टेप में पूछ रहा है क्या आप परिवार हाल के दिनों में चौदह दिवस हेतु अधिकारी द्वारा क्वारंटाइन किए गए थे, मतलब अधिकारियों के द्वारा अगर आप क्वारंटाइन किए गए थे चौदह दिन के लिए तो आप इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपसे पूछेगा कि कब से कब तक आप क्वारंटाइन थे। अगर नो पे क्लिक करते हैं आपसे तो आपसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, ऐसे नो पे क्लिक कर लिए। उसके बाद देखिए वर्तमान पते का, आप Delhi में जहाँ पे भी हैं या फिर जिस भी स्टेट में जहाँ पे भी, Maharashtra में जहाँ पे जिस स्टेट में, जैसे आप Maharashtra या Delhi में हैं, जैसे अगर आप Delhi में हैं तो आप Delhi का चूज कर लीजिए अपना स्टेट, जिस भी स्टेट में आप उसको चूज कीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपना ये Delhi का जो डिस्ट्रिक्ट है, जैसे नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट है, Delhi का अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कीजिए। उसके बाद अपना पूरा Delhi का जिस एड्रेस पे आप रह रहे हैं, मकान नंबर से लेकर गली नंबर तक पूरा यहाँ पे फिल कर दीजिए, पिन कोड सब कुछ फिल करने के बाद आप आगे का प्रोसेस में आएंगे तो अपने जहाँ पे उत्तर प्रदेश में आपको जहाँ जाना है, आप गांव के हैं या शहरी क्षेत्र के हैं तो आप वो चूज कर लीजिए, रेडियो बटन ऑन कर, कर लीजिए जहाँ के भी आप हैं। ग्रामीण के हैं ग्रामीण का, अगर आप नगरीय क्षेत्र के हैं तो नगरीय क्षेत्र का चूज कर लीजिए। उसके बाद देखिए अपना आपको यहाँ पे जनपद चूज करना है, आपका डिस्ट्रिक्ट, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से हैं उत्तर प्रदेश के। जैसे मेरा घर आजमगढ़ है तो मैं आजमगढ़ चूज़ कर लिया। उसके बाद आपको आजमगढ़ के जितने भी तहसील हैं सारे के सारे तहसीलों का लिस्ट यहाँ पे शो होने लगेगा। तो आपको वो देखिए जितने भी तहसील हैं सबका लिस्ट शो होने लगा। जैसे मैं सदर चूज करता हूँ, उसके बाद देखिए सदर के अंतर्गत जितने भी ब्लॉक आते हैं उसका लिस्ट नेक्स्ट स्टेप में शो होने लगेगा। तो मैं सदर चूज करता हूँ। देखिए सदर चूज करने के बाद जितने भी ब्लॉक आते हैं उसके अंतर्गत सब आ गए हैं। तो आप अपने ब्लॉक चूज कर लीजिए। जैसे मेरा पलनी है तो मैं पलनी चूज कर लिया। अब देखिए पलनी के अंतर्गत जितने भी ग्राम सभा आते हैं उनकी भी लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। तो आपका जो भी गाँव है आप यहाँ से चूज कर लीजिए। उसके बाद जैसे मेरा हुसैनगंज है तो मैं हुसैनगंज चूज़ कर लिया। उसके बाद देखिए अपना विलेज का नाम यहाँ पे आपको चूज करना होगा। देखिए उस विलेज के अंतर्गत अगर कई जैसे जो ग्राम पंचायत है उसके अंतर्गत ये यहाँ पे ग्राम पंचायत चूज करना है। अपना ग्राम पंचायत चूज करने के बाद उसके अंतर्गत अगर कई गांव आते होंगे तो सारे के सारे गांव का यहाँ पे नाम शो करेगा। जैसे मेरे गांव के अंतर्गत सिर्फ हुसैनगंज आता था, हुसैनगंज का नाम शो हो रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फुल एड्रेस पूरा पता आपको फिल करना है आपके जहाँ पे भी है। जैसे पूरा एड्रेस जो मेरा है मैं उसको फिल कर ले रहा हूँ। डिस्ट्रिक्ट भर लिया। उसके बाद देखिए अपना थाना भर सकते हैं, अपना पिन कोड फिल कीजिए, बाकी सब तो ले ही लिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ लिखा आप जी, अब नेक्स्ट स्टेप में सारा फिल करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आपसे क्या पूछ रहा है, आप जिस जिले जैसे आपको जहाँ घर पे जाना है, घर का आपको किसी को, जैसे आप Delhi में हैं तो Delhi के बाद आपको जो आप जहाँ जा रहे हैं आजमगढ़ में, वहाँ का किसी का नंबर नाम और आपको उनका नंबर यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे नाम, यहाँ पे आपका नंबर, ये आप जहाँ जाएंगे अपने घर का, जिस उत्तर प्रदेश में जहाँ आपको जाना है उनका किसी का नंबर फिल करके रखना है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे ये सारे चेक बॉक्स आपको ऑन ही करना पड़ेगा। जैसे ऑन कर लेंगे सारे के सारे चेक बॉक्स। जैसे मुझे जानकारी है कि उत्तर प्रदेश पहुँचूंगा तो मुझे चौदह दिन का क्वारंटाइन किया जाएगा, या फिर जो भी है आप पढ़ लीजिएगा। सारे के सारे आपको चेक बॉक्स ऑन करके सरकार को परमिशन देने पड़ेंगे। आप फिर आपको बताना पड़ेगा हाँ मुझे ये सुविधा पता है, आप जिसके लिए बाद में नहीं कह सकते कि मुझे ये नहीं पता था, मुझे नहीं बताया गया था। उसके बाद आप संदर्भ सुरक्षित पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। मैंने पिछली बार भी ट्राई किया था एक बार, तो वो फॉर्म मेरा सबमिट नहीं हुआ, किसी कारणवश फेल हो गया। तो यहाँ पे मैं आपको फिर से रिपीट आपको सबमिट करके नहीं दिखा सकता। मेरे एक व्यक्ति थे Delhi, Delhi में मेरे फ्रेंड, उनका मैंने ओटीपी मांग के फिर आगे का प्रोसेस किया था, लेकिन वो किसी कारणवश फेल हो गया। लेकिन मैं दोबारा भी ट्राई कर सकता था, लेकिन मेरे पास अब मैं फिर, फिर उनको कॉल लगाऊँ फिर मांगूँ तो मैं उनका बाद में कर दूँगा। लेकिन अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने के लिए, जिससे आप जल्दी से जल्दी फॉर्म भर सकें, तो उसके लिए मैं आपको देखिए तुरंत बता दिया हूँ कि आप कैसे फॉर्म भर सकते हैं। तो आप इसका उपयोग करके सेम टू सेम ऐसे फॉर्म भर के फिल करके सबमिट कर सकते हैं। अगर आपका, आपका भी फेल हो जाता है तो आप एक बार फिर से ट्राई कीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग इस पर विजिट कर रहे हैं, इसलिए हो सकता है सर्वर प्रॉब्लम की वजह से वो मेरा फेल हो गया हो। तो आप दोबारा ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि उसमें दिया, दिया गया था सर्वर प्रॉब्लम रीट्राई, तो आप फिर से ट्राई कर सकते हैं।
अगर आपका फेल हो जाता है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपका सुरक्षित हो जाएगा, एक बार में फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अगर कुछ और आपसे नेक्स्ट स्टेप में मांगता है, मैंने अभी तक देखा नहीं है, तो आप उसको फिल कर लीजिएगा। उसके बाद आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद हो सके तो आपके कॉन्टैक्ट नंबर पर कन्फर्मेशन, कन्फर्मेशन मैसेज आ जाए कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है ये हो, या तो फिर आपको ये फॉर्म सबमिट सेव करने का भी ऑप्शन दे सकता है। तो आप वहाँ से फॉर्म सेव कर लीजिएगा, सेव करने का ऑप्शन देता है, आप फिर आप प्रिंट कर सकते हैं तो प्रिंट कर लीजिए। वैसे आप इसको सेव करके रख लीजिए। अगर आपके मोबाइल में मतलब जो कन्फर्मेशन मैसेज आ जाता, आ जाता है तो काफ़ी अच्छा है। और आगे का जो स्टेप होगा, अगर आपको जैसे जो भी है, जो भी सुविधाएं मिलेंगी उसका जितने भी अपडेट होंगे आपका, आपके कन्फर्मेशन मैसेज मतलब आपके जो रजिस्टर नंबर है उस पर आपको अपडेट मिलती रहेंगी। तो उम्मीद है आपको ये सारे के सारे स्टेप समझ में आएंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में बेहिचक कमेंट करके पूछ, सॉरी आप डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे बेहिचक पूछ सकते हैं, कुछ भी जो भी आपको पूछना हो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल swtech को सब्सक्राइब करें और वीडियो को कृपया से अपने अन्य साथियों के साथ जरूर से जरूर शेयर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.